अब तक मैंने आपको कई AI टूल्स बताए हैं, जिसमें कुछ पेड तो कुछ फ्री हैं, लेकिन आज इस वीडियो में ऐसे प्रीमियम AI टूल्स हैं, जो कि सिर्फ आपके लिए क्रैक हुए हैं, फिर वो रियलिस्टिक AI वोईस हो, या अलेक्स और मारकस स्पीकर, या जो अभ से देख के एक ही बात बोलोगे, और इस वीडियो में आपके टेंप मेल का भी टेंशन दूर होने वाला है, तो हमेशा की तरह बिना कोई बकवास के वीडियो स्टार्ट करते हैं, इस वीडियो में आपको 6 ऐसे टूल्स बताऊंगा, जो एक AI कंटेंट क्रेटर्स के लिए क जैसा आपको पता है, अगर आप AI से वाइस डूब करते हो, या ट्रैंसलेट करते हो, तो कुछ ऐसे रिजल्ट आते हैं, अगर आप 11 Labs के प्रीमियम प्लान को भी ट्राइ करोगे, तो भी इसका रिजल्ट खराब रहता है, लेकिन एक बार इसे सुनो, तो यह रियलिस्टिक वॉइस ट्रैंसलेशन परसो AI से पॉसिबल हुआ है, यहां आपको पर्फेक्ट वॉइस ट्रैंसलेशन का फीचर मिलता है, जिसे फ्री में यूज करने के लिए यहां फ्री ट्राइल पर क्लिक करके, फ्री साइन अप कर लेंगे, अब यहां टेंप मे के टेंशन से दूर रहना है, तो next website freegmail.netlify.app पर आ जाना, यहां आप अपनी real gmail को बहुत सारे new gmail में convert कर सकते हो, जैसे मैं अपना real gmail अकाउंट एड़ करके generate variation पर क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकते हो 2000 से ज्यादा new gmail बन गया है, इन सब का OTP मेरे main account पर आएगा, आप यहां देख सकते हो, यह मेरा main account है, जिसमें verification code आया है, और ऐसे ही सारे 2000 gmail में सभी का OTP main account पर ही आएगा, तो आप इन gmail को copy करके कहीं save कर लेना, आपको कभी temp mail यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो अभी हम voice translation AI पर वापस आते हैं, और verify करके login कर लेंगे, login होने के बाद यहां देख सकते हो, चार credit free मिल चुके हैं, जिसमें एक मिनट voice के लिए एक credit use होता है, तो आप चार short video को translate कर सकते हो, जिसके लिए simple translate video पर आना, यहां आपको दो options मिलेगा, जिसमें first आप direct video link को paste कर सकते हो, जैसे मैं अभी अपने short video का link copy कर लेता हूँ, फि आपको बस किस language में translate करना है, वो बताना है, जैसे यह हिंडी में है, तो इसे English में translate करेंगे, और number of speaker को auto select कर देते हैं, फिर देख सकते हो, सिर्फ एक credit लग रहा है, तो इसे translate कर लेंगे, और कुछ देर में वीडियो आ गया है, तो पहले original voice सुनो, और आपके में भी 11 Labs अब ये शो कर रहा है, और आपको भी लग रहा है कि अब इसके लिए हमें पैसा देना है, फिर translated voice और आप इसे सुनने के बाद समझ सकते हो, ये कितना useful हो सकता है, और YouTube के copy-paste game को काफी ज्यादा enhance कर सकता है, बाकी voice translation में आप direct video file भी upload कर सकते हो, जिसमें आपको अपने video को 4 मिनट के अंदर trim कर लेना है, जैसे मेरे पास 3 credit बचा हुआ है, तो मैं इसे 3 मिनट के अंदर रखूँगा, आप कोई भी editor से ऐसे ही trim करके upload करना, और next step में अपना language select करके translate कर लेना, बाकी इतनी realistic voice तो आप खुद से भी नहीं बना पाओगे, और इसे आप simple यहां से download भी कर सकते हो, तो अब परसो AI को use करना Chinese videos या किसी भी language के videos को translate करने के लिए, और credit खत्म होने के बाद दोबारा new Gmail से login कर लेना, आपको 4 credit फिर से मिल जाएंगे, अब next AI tool किसी और काम के लिए है, लेकिन हम उसे किसी और चीज के लिए use करेंगे, मतलब ये उनके लिए जुगाड है, जो 11 labs से voice generate नहीं कर पाते, या जिन्हें Alex और Marcus speaker चाहिए, वो भी unlimited credit क साथ बिना कोई temp mail के tension के, तो अभी हम realistic unlimited AI voice के लिए Filmora app यूज करेंगे, जी हाँ, मेरे पास Filmora का जो app है, उसमें बिना किसी problem के AI voice generate हो जाता है, जो आपको अभी करके दिखाता हूँ, तो सबसे पहले simple new project से कोई भी image add कर लेना, क्योंकि image से कोई मतलब नहीं है, फिर image add करने क्योंकि यहाँ कोई limit नहीं है, एक बार में long voice generate हो जाएगा, तो script paste करने के बाद यहाँ text to speech का option देख सकते हो, जिसमें click करने के बाद सामने ही mark a speaker और थोड़ा नीचे आओगे, तो Alex speaker मिल जाएगा, बाकी इसके सभी speaker 11 labs की तरह realistic हैं, तो अभी मैं Alex को ही select करके create कर रहा हूँ, और आप ये voice सुन सकते हो, आपको end से भी सुना देता हूँ, जिसका details लिंक भी मैं आपको description में दे दूँगा, मिलते हैं next वीडियो में, thanks for watching. चाहिए, तो दूसरे speaker से create करता हूँ, और ये भी सुनके समझ सकते हो, अब AI voice के लिए कोई problem नहीं होगा, और इसे आप export करके किसी भी MP8 file converter को use करके सिर्फ voice को अलग कर सकते हो, अब ये Filmora app कहां मिलेगा, वो fourth AI app के साथ बताऊंगा, तो अभी next AI पर चलते हैं, जो आपके Leonardo या Microsoft पर बार बार sign up करने की tension को खत्म कर देगा, ये है Mone APK, इस पर आप unlimited realistic image बना सकते हो, simple इसे open करोगे तो starting में inspire me पर click करके generate कर लेना, और कुछ देर में see the result का option से जो image आएगा उसे देख सकते हो, उसके बाद अब यहां से back आ जाना, जिससे आप main interface पर आ जाओगे, जिसमें इन सब को आप try कर लेना, मैं direct text to image पर चलता हूँ, अब देखो यहां आपको advanced feature मिल ज आता है, जहां से size वगेरा change कर सकते हो, और upload photo से similar photo भी generate कर सकते हो, तो अभी मैं इसे landscape size पर रखकर quantity को 4 करके apply कर लेता हूँ, फिर simple जो image चाहिए, वो prompt देकर generate करते हैं, और result आपके सामने है, अभी यह logo का tension मत लेना, क्योंकि इसे आप हटा सकते हो, बाकी image quality देखो काफी realistic ह और कुछ भी इधर उधर नहीं हुआ है, इसे simple यहां से download भी कर सकते हो, अब यह app भी आपको कहां मिलेगा, वो next AI के साथ बताऊंगा, अभी यह जान लो, अगर यह सारे apps में कोई भी problem आता है, तो simple app info पर आकर उसका data clear कर लेना, आपका problem solve हो जाएगा, और अब अपने main AI tool पर चलते हैं, जो इस वीडियो को बनाने का main reason है, तो यह AI है, AI chat app, इसे open करके सभी चीज़ें finish करोगे, तो सामने आपको join telegram का option मिलेगा, जिस पर click करने के बाद आप next gen store के channel पर पहुँच जाओगे, और यही आपको सभी premium apps मिलेंगे, यह मेरे एक friend का है, जो अब से इसमे जितने हो सके premium apps को upload करेगा, साथ में कुछ चीज़ें जो crack नहीं हो पाता, उसे भी कम price में provide करने की कोशिश करेगा, इस channel का link मैं description में दे दूंगा, जहां से आप ये सारे apps को download करके install कर लेना, अगर आप ये video late से देख रहे हो, और apps सामने show नहीं हो रहा हो, तो simple इस पर click कर और नीचे files पर आकर देखना, यहां आपको सभी apps मिल जाएंगे, तो अब AI chat पर वापस आ जाते हैं, जिसमें ये AI models पर देख सकते हो, GPT के paid version के साथ साथ Gemini के भी paid models यहां उपलब्ध हैं, तो अभी 4.0 mini को try करते हैं, जिसमें कुछ भी prompt देने पर जैसे chat, GPT work करता है, वै की main यहां से आप image भी add कर सकते हो, जैसे मैं इसको add करके prompt में animation prompt देने बोलता हूँ, आप देख सकते हो, complete prompt आ गया है, इसी तरह आप जो चाहो यहां details ले सकते हो, और यहां से कोई दूसरा model चाहिए, तो direct select कर सकते हो, अब वापस home पर आ जाते हैं, क्योंकि इस AI पर chat, GPT model क के अलावा भी काफी useful tools हैं, जिसमें first तो यह image generator है, जो पहले monet AI बताया उससे काफी ज्यादा advanced और realistic है, यहां भी आपको size में YouTube और real size दोनों मिल जाता है, तो अभी मैं राजपूत warrior image का prompt दे रहा हूँ, और generate करने के बाद देख सकते हो, image quality काफी ज्यादा high है, तो अब से आ अब ही आने वाले सभी tutorials में यही image generator को use करने वाला हूँ, इसकी quality Leonardo को भी fail कर देती है, तो अभी वापस home पर आ जाते हैं, और इस tool के सभी features को आप try करना जैसे upload image and ask में आप किसी भी image को add करके उसके बारे में पूछ सकते हो, फिर PDF upload and ask भी students के लिए काफी useful है, साथ ही अब से इसके AI keyboard को set करके रख लेना, आपका grammar mistake कभी नहीं होगा, तो ऐसे ही सभी चीजों को try करना, क्योंकि यह 100% free है, और अब image animation के लिए next AI पर चलते हैं, जिसमें पहला है meta AI, इस AI पर भी आप image generate कर सकते हो, लेकिन साथ में image को animate भी कर सकते हो, वो भी बिलकुल free और unlimited बिना कोई credit limit के, तो simple, इसमें अपने Instagram या Facebook अकाउंट से login हो जाना, फिर image generate करने के लिए imagine पर click करना, और कोई भी image prompt add कर देना, मैं अभी POV shorts का एक image prompt दे रहा हूं, और कुछ देर में image generate हो जाएगा, आप quality देखो, यह भी काफी अच्छी है, बाकी यहां से आप size भी select कर सकते हो, मैं य यहां कुछ cinematic वीडियो के prompt से image generate करके दिखाता हूं, तो इसे YouTube size में generate कर रहा हूं, और देख सकते हो, exact वही image है, जो हमने cinematic trailer tutorial के time बनाया था, अभी इसे वीडियो में convert करने के लिए यहां animate का option मिल जाता है, जिस पर click करते ही कुछ time में सभी images animate होने लग जाएंगे, तो यह animation देखो, free और unlimited है, तो बहुत जगहा use कर सकते हो, अब अपने downloaded image से video बनाने के लिए इसे cut करके, यहां plus पर आपको image add करने का option मिल जाएगा, जिसमें अभी इस photo को add कर रहा हूं, और prompt में simple animate this image ही लिखा हूं, तो animate होने के बाद देख सकते हो, यह बहुत ज्यादा advanced तो नहीं है, लेकिन काम चल सकता है, अगर आपको image में simple animation चाहिए, तो इसका use कर सकते हो, नहीं तो अब next AI पर चलते हैं, जो कि सिर्फ image to video के लिए है, Digen AI, मैंने काफी ज्यादा research किया, free image to video के लिए, कि कोई cling AI की तरह advanced हो, लेकिन sorry to say, free नहीं मिल पाया, लेकिन Digen AI पर आप new sign up पर free में 10 videos बना सकते हो, और quality भी काफी अच्छी है, तो अभी direct इसमें sign up करके free credit लेते हैं, और इसमें भी यह Gmail work करता है, तो temp mail का tension नहीं रहेगा, अभी इन में से किसी भी को use करके, अपने main account से verification code ले लेते हैं, आप देख सकते हो, free 300 credit मिल चुका है, साथ ही इसमें daily 120 credit extra मिलते ह तो अभी image को video में convert करते हैं, simple यहाँ click to change image पर अपना image add करके, फिर video prompt में अभी normal prompt दे रहा हूँ, और इस पर आप 1.2.1 model use करना, यह ज्यादा facial expression शो करता है, और यहाँ देख सकते हो, सिर्फ 30 credit लग रहा है, तो generate करने के बाद यह video कितने time में बनेगा वो आ जाता है, जो कि लगभग 5-10 मिनट ही लगता है, अभी इसके generate होते तक मैं एक cinematic image को भी try करता हूँ, detailed prompt के साथ, तो दोनों video generate होने के बाद result दिखाता हूँ, first video को पहले देखते हैं, इसे देख के आप समझ सकते हो, prompt के according movements हैं और perfect video में convert हुआ है, बस यहाँ video की quality थोड़ी low लग रही है, अ यह भी काफी natural है, prompt में changes से इन्हें अच्छा कर सकते हैं, बाकी अगर आपको यह पसंद ना आया हो, तो cling AI ही use करो, क्योंकि वहाँ भी यह Gmail 100% work करता है, तो आपको 166 credit free मिल जाएंगे, और रात के समय 11 बजे के बाद cling AI high speed में work करता है, जो कि professional videos के लिए best है, बाकी मुझे त देखो, prompt change करने के बाद animation बदल गया है, तो यह थे सारे tools जिन्हें आप free में use कर सकते हो, आपको कैसा लगा comment में जरूर बताना, और कुछ YouTube privacy reasons के कारण apps को मैं telegram पर ही provide कर सकता हूँ, तो telegram channel का link आपको description में मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको इन tools का use कैसे करना है, वही न हूँए